अस्सलाम वालेकुम फाइव क्लास, कैसे हैं आप सब? I hope you are all fine. Five class बेटा, जैसा कि आप जानते हैं कि हम वर्टिब्रेट्स के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसमें हम फ़िश और एम्फीबियंस एंड रेप्टाइल्स के बारे में अपने प्रीवियस लेक्चर में जो है वो स्टडी कर चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे बर्ड्स के बारे में। बर्ड्स क्या हैं? Birds are the only animals with feathers. Birds वो वाहिद जानवर हैं जिनके फीदर्स यानी कि पर होते हैं। All birds have wings but not all of them can fly. सब बर्ड्स के कह रहे हैं, तमाम बर्ड्स के विंग्स तो होते हैं यानी इनके पर तो होते हैं, लेकिन सारे के सारे जो है वो फ्लाई नहीं कर सकते। A flying bird can travel faster than any other animal. और एक उड़ता हुआ परिंदा किसी भी दूसरे जानवर की निस्बत ज़्यादा तेज़ी से एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर सकता है। बर्ड्स ब्रीथ थ्रू लंग्स, और बर्ड्स जो है वो लंग्स के थ्रू सांस लेते हैं। दे हैच फ्रॉम एग्स, इनके अंडों से निकलते हैं यानी ये अंडे जो है वो देते हैं और इन इनके अंडों से बच्चे निकलते हैं। Usually the female lays her eggs in a nest, और ज़्यादा जो फीमेल्स होती हैं इनकी जो अंडे देती हैं वो अपने घोंसले में अंडे देती हैं। The parent bird feed and protect their the young birds until they can look after themselves. और इनके जो पेरेंट्स होते हैं, जो इनके पेरेंट बर्ड्स होते हैं, वो इनको तब तक जो है वो यंग बर्ड्स को खाना और इनको प्रोटेक्शन फ्राहम करते हैं जब तक वो अपना ख्याल जो है वो खुद नहीं रख सकते। जैसा कि एक स्पैरो आपको डायग्राम में दिखाई हुई है, इस स्पैरो की कुछ जो है वो उसने आपको एक्सप्लेनेशन बताई है जो हम पढ़ेंगे, जिसमें है four limbs are modified as wings. ये जो फोर लिम्स हैं यानी जो इसके बाजुओं की तरह इसके ऊपर पर लगे हुए हैं, ये विंग्स होते हैं। नॉस्ट्रिल्स लीडिंग टू लंग्स, और इनके जो नॉस्ट्रिल्स चूंच के ऊपर होते हैं ये जो है वो लंग्स तक जाते हैं जो कि सांस लेने में, which are the organs of gas exchange, जो कि गैस एक्सचेंज करने में इनकी मदद करते हैं। उसके बाद फीदर्स हैं जो इसके जिस्म पर बाल होते हैं, vital of flight and for endothermy, they give excellent isolation insulation against heat loss, और ये हीट लॉस से जो है वो इनको आइसोलेशन आइसोलेट करते हैं। बीक है उसके बाद very light since no bone और टीथ, कह रहा है कि इसके अंदर जो है वो बहुत जो है ये लाइट होती है, इसके अंदर ना तो कोई हड्डी होती है और ना कोई दांत होता है। उसके बाद है इसके पाँव पर कुछ स्केल्स होते हैं। On legs feet ideal for perching, और ये इनको जो है वो पर्च करने में इनकी मदद करते हैं। इसी तरह five class remember and understand में फिल इन the blanks हैं, जिसमें है फिश ब्रीथ थ्रू गिल्स। यहाँ पे हमने क्या लिखा है, gills, G I double L S, gills, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास एम्फीबियंस एग्स आर कॉल्ड, जो एम्फीबियंस के एग्स होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, स्पॉन, ठीक है। Dash lay eggs on land, कौन से जो जानदार हैं जो अपने अंडे जो हैं वो ज़मीन पर देते हैं, ओब्वियसली रेप्टाइल्स जो हैं वो अपने अंडे जो हैं वो ज़मीन पर देते हैं, क्योंकि एम्फीबियंस जो हैं वो तो पानी में देते हैं और उसके बाद बर्ड्स जो हैं ये नेस्ट में देती है, और बाकी रह गए रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स जो हैं ये कहाँ देते हैं, ज़मीन पर अंडे देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे आ जाएं। नेक्स्ट पेज पे है हमारे पास मैमल्स हैं।
मैमल्स में हैं cats, dogs, goats, horses, monkeys, giraffes, elephants, whales and dolphins are mammals. Mammals basically ऐसे जानदारों को कहते हैं जो अपने बच्चों को अपना दूध पिलाते हैं। You are also a mammal, यानी कि ह्यूमन बीइंग भी जो है ये एक मैमल है। Most mammals are covered with fur, इनके ऊपर ज़्यादातर जो है वो फर होती है, हेयर और ब्रिसल्स और इनके ब्रिसल्स होते हैं। They breathe through their their lungs और ये अपने लंग्स से सांस लेते हैं। Female mammals give birth to babies, female mammal जो है वो बच्चे पैदा करती है and feed them on milk और उन्हें अपना दूध पिलाती है। Produced in special body cells, जो कि इनके स्पेशल बॉडी सेल्स में पैदा होता है, ठीक है। अमेजिंग फैक्ट में लिखा हुआ है the largest flying animal is the is the fruit eating kelong bat. कह रहा है कि लार्जेस्ट फ्लाइंग मैमल जो कि अपने बच्चों को दूध पिलाती है वो केलोंग बैट है, यानी जो है it is 40 centimetre long, इसकी जो लेंथ है वो 40 centimetre and has a wing span of over 150 centimetre और उसके जो विंग्स हैं वो कितने हैं 150 सेंटीमीटर। इसको हाईलाइट भी कर लें और ये अमेजिंग फैक्ट फाइव क्लास लर्न भी किया करें, क्योंकि इसमें से आपकी जो पेपर में ऑब्जेक्टिव अनसीन आती है वो इन्हीं में से आती है। उसके बाद है complete the following chart by giving five example of each. कह रहा है कि आपने जो है वो एक चार्ट दिया हुआ है जिसको कंप्लीट करना है, जिसमें आपने वर्टिब्रेट्स की जो है वो एग्जाम्पल्स देनी है, जिसमें फिश है तो फिश में हमारे पास यहाँ पे लिखा हुआ है शार्क, हैमर हील फिश, उसके बाद है गोल्ड फिश है और उसके बाद है सैल्मन, ठीक है। ये फाइव हैं, shark, hammer heel fish, gold fish and salmon. उसके बाद एम्फीबियंस में वर्टिब्रेट्स कौन से हैं, फ्रॉग है एंड टॉड है, ठीक है। रेप्टाइल्स में वर्टिब्रेट्स कौन से हैं, स्नेक है, लिजर्ड है, क्रोकोडाइल है, एलिगेटर है, टर्टल एंड टॉर्टाइज। एक दफ़ा फिर रिपीट कर रही हूँ, स्नेक है, lizard, crocodile, alligator and turtle, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास बर्ड्स में है। बर्ड्स में जो वर्टिब्रेट्स हैं, वर्टिब्रेट्स हम उन जानदारों को कहते हैं जिनकी बैकबोन होती है, उसमें ईगल है, स्पैरो है, पिजन है, डव एंड पैरट, ठीक है। एंड लास्ट वन मैमल्स में है हमारे पास lion, cat, rabbit, dog and elephant. इसको अपनी बुक पे नोट करें और इनको आपने लर्न भी करना है। और उसके बाद फाइव क्लास आपके नोट्स के ऊपर जो आपके मीनिंग्स हैं, आप फर्स्ट जो है कॉलम और सेकंड कॉलम दोनों को रिपीट करेंगे और इनको अच्छी तरीके से लर्न करेंगे। उसके साथ आपका जो रिवीजन है वो है आपकी वर्ड टू लर्न जो कि सिक्स हैं, इनको भी आपने अच्छे तरीके से लर्न करना है। I hope कि आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा। इंशाल्लाह कल से हम क्वेश्चन आंसर और अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Thank you so much.